रोजाना रासी फल देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शाथ ही बैल आइकन को भी प्रेस कर दें नमस्कार दोस्तों जैमातादी स्वागत है आप सभी का हमारे इस योट्यूब चैनल में या समय जिनका भी बड़े है या फिर मैरेज इनवर्शिरी है उन्हें हमारी और से डियर सारी सुब काम ना है आप दिन दुगोनी रात चोगोनी तरक्की करें किन वादी का साफ़त दोस्तों आये यहां जानती हैं की 1 रासी के जट्रों को लाब होगा और किनहें मिलेगी खुस खवरी आज भगवा श्री गनेश जी की किरपा की 1 रासी जात्रोंपर होगी और कैसा रहेगा आज आपका दिन आये यहां जानती हैं बो दुवार नौजुन 2021 को आपका देनिक राशी फल कैसा रहेगा, किन्हें मिलेगी सफलता और कौन से जातक रहेंगे दिक्कत में, आईए यहां जानते हैं और आज आपकी ग्रहों की स्तिती कैसी रहेंगी, क्या-क्या योग मनेंगे और इन सभी का असर आपके राशी पर क्या होगी, हम पूरी विस्तार से जानेगे आप इस वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना करें, और सुरू से अंत तक जरूर देखें, जिन्हें वीडियो के अंत में काफी अच्छे विचार दिये गए हैं, आप जरूर देखिएगा, आपको काफी अच्छा लगेगा चलिए वीडियो सुरू करने से पहले, जान लेते हैं आज के पंचांग के वारे में, आज 9 जून 2021, दिन आज बुद्वार का है, और जेश्ट मास के कृष्ण पक्ष की चतूर दसीति थी बन रही है, यह दो पहर के एक बज कर अंठावर मिनट तक चलता रहेगा, और इसक रोहणी नामक नक्षत्र प्रारम हो जाएगी, योगी की वात करें तो सुकर्मा नामक योग बन रही है, जो कि यह ठीक सुबह के 6 बज कर 46 मिनट तक चलता रहेगा, और इसके उपरां धृति नामक योग प्रारम हो जाएगी, आज का सूर्य उदे का समय यह सुबह के 5 बज कर 7 मिनट पर, सूर्य रासी रहेगा, ब्रिसव रासी, चंद्र रासी, चंद्रमा भी आज ब्रिसव रासी पर संचार करेगा, अर्थात आज के दिन का सुब समय तो आज के डेट में कोई भी सुब समय नहीं है, और आज का रहुकाल का समय यहां दो पहर 12 बज कर 26 अन्य था आपके कारी में किसी भी परकार की वीगन बाधाएं आ सकती है, चलिए जानते हैं अब आपके दैनिक रासी फल, जी हां हम आपके दैनिक रासी फल की बात कर रहे हैं, धनु रासी जातकों को आज सिम बताना चाहेंगे, आज आपकी गरहों की इस्तिती कुछ इस बन रही है, सितारे आज से आपके कह रही है कि आज आपका दिन व्यस्तता में वितेगा, और आज आपको कारी शेत्र पर अधिक ध्यान देना होगा, हम आपको बताना चाहेंगे, अपनी कम्यों को दूर करने के लिए प्रयास जरूरी है, आज व्यापार नोकरी में इस्ति सामाने रहेगी, तन आप से दूर रहें और मन को सांत करने के लिए किसी प्रभू की अराधना करें, इससे आपका मन सांत रहेगा, हम आपको बताना चाहेंगे, बेफसायों को आकास मात का बड़ा और मिल सकता है, और कानूनी मामले में ध्यारी रखना होगा, हम आपको बत बताना चाहेंगे, आए में कमी हो सकती है, और साधी सुदा लोगों का दामपत जीवन खुशनुमा रहेगा, हम आपको बताना चाहेंगे, यह समय परिवारिक जीवन के लिहाज से दिन अच्छा रहने वाला है, और स्वास्त की इस्तती कमचोर रहेगी, जी हम आपको बता चाहेंगे, पुराने दोस्तों या संबंधों से धन लाब मिल सकता है, हम आपको बता दें, सेयर और प्रोपर्टी निवेश से अच्छा मुनाफ़ा होगा, और नौकरी की इस्तती अच्छी नहीं रहेगी, हम आपको बता दें, यह समय घर परिवार की भी समस्या रहेगी, समय साजेदारी के बिजनेस में बड़ा फाइदा मिलने के योग है, और हलके विश्यों की पढ़ाई में मन लगीगा, हम आपको बता दें, छात्रों को अच्छी सफलता मिल सकती है, और सेहत अच्छी रहेगी, हम आपको बता दें, आज आपका परिवार का माहल खुसमाई रहेगा, आज के दिन जो भीवक्त सची मनसी भगवान श्री गनेश ची को पुकारेगा, उन्हें भगवान श्री गनेश का सीधा आशिरवाद प्राप्थ होगा, इसलिए आप से अनुरोद है कि आप सची मनसी कमेंड बॉक्स में ओम गनेशाय नमह जरूर लिख दें, धन लिवाद आपका दिन शुब रहे